दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel IOCE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज की अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे कि यदि आप मोबाइल के जरिए Gmail के माध्यम से यदि किसी व्यक्ति को मेल सेंड करना चाहते हैं तो अपने उस मेल में आप किसी लिंक को कैसे अटैच कर सकते हैं। दोस्तों, एक्चुअली होता क्या है ना कि यदि आप कंप्यूटर के जरिए आप किसी व्यक्ति को मेल भेज रहे हैं तो वहां पर लिंक इंसर्ट करना काफी आसान होता है, लेकिन यही कार्य जब आप मोबाइल से करने के लिए जाते हैं तो यह कार्य काफी कठिन हो जाता है। तो इस कठिन कार्य को हम आसानी से कैसे कर सकें, इसकी कोशिश मैं आज अपनी इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूं। और मुझे यह पूरा विश्वास है कि यदि आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो निश्चित रूप से यह कार्य आपके लिए भी काफी आसान हो जाएगा। तो चलिए हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम अपनी मोबाइल की मेन स्क्रीन पर चलते हैं। तो इस समय आपको मेरे मोबाइल की जो होम स्क्रीन है यह दिखाई दे रही है। अब दोस्तों है क्या कि यदि हम Gmail का जो डिफॉल्ट एप्लीकेशन है यदि हम उसका उपयोग करते हैं तो लिंक अटैच करने का ऑप्शन हमको दिखाई नहीं देता है। तो इसके लिए हम करेंगे क्या कि हम किसी न किसी ब्राउजर का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों, मैं अपनी सुविधा के लिए गूगल क्रोम को मैं चूज कर रहा हूं, आप चाहें तो दूसरे एप्लीकेशन को भी आप चयन कर सकते हैं या डिपेंड आपके ऊपर करता है। तो चलिए मैं गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूं। तो दोस्तों, इस समय यह जो ब्लिंक करता हुआ एरिया के अंदर जो एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है यह है गूगल क्रोम का एप्लीकेशन। तो मैं इस एप्लीकेशन को क्लिक करके ओपन कर लेता हूं। तो अब हमारी मोबाइल में गूगल क्रोम का जो एप्लीकेशन है ये ओपन हो चुका है। यदि आप हमारे मोबाइल में ऊपर की ओर राइट साइड में ध्यान देंगे तो ब्लिंक करते हुए एरिया के नीचे एक एरो दिखाई दे रहा है। एक्चुअली समस्या क्या है ना कि हमारा जो गूगल क्रोम का एप्लीकेशन है यह अपडेट नहीं है, इस वजह से यहाँ पर एक रेड कलर का गोल सर्कल दिखाई दे रहा है जिसमें कि तीर बना हुआ है। अमूमन यदि आपका एप्लीकेशन अपडेट होगा तो यहाँ पर रेड कलर का सर्कल आपको नहीं दिखाई देगा, यहाँ पर थ्री डॉट बने हुए दिखाई देंगे। तो चलिए यहाँ पर जो थ्री डॉट बना हुआ है आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे कुछ नए ऑप्शन आपको दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट मिल जाएगा, इसके बगल में एक ब्रैकेट बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है। इस ब्रैकेट पर क्लिक करके आपको अपने इस ब्राउजर को डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। तो चलिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब क्लिक करने के बाद अब हम चलते हैं गूगल क्रोम के मेन ब्राउजर पर। अब यहाँ पर देखिए यह जो बॉक्स बना हुआ है यहाँ पर हमको लिखना है gmail.com। अब जैसे ही आप gmail.com लिखेंगे gmail.com जस्ट नीचे लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा, आप इस पर क्लिक कर दें। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यदि आपके ब्राउजर में Gmail की जो आईडी है पहले से लॉगिन नहीं होगी तो ये लॉगिन करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको अपनी आईडी डालनी होती है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ। अब उसके बाद हमको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो हमने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। अब आप पासवर्ड डालेंगे, यानी आपने जो मेल आईडी बनाई है उसका जो भी पासवर्ड आपने रखा होगा वह पासवर्ड इंटर कर दीजिए और उसके बाद फिर नेक्स्ट की बटन पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे ही आप नेक्स्ट की बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका जो Gmail का अकाउंट है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो आपको आपका Gmail का अकाउंट दिखाई दे रहा है ठीक उसी तरह से दिखाई दे रहा है जैसे कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाई देता है। अब यहाँ पर यदि राइट साइड में ऊपर की ओर ध्यान देंगे तो कंपोज का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। चलिए हम इस कंपोज के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप कंपोज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, चूंकि देखिए अब है क्या कि यह पूरी की पूरी Gmail का जो अकाउंट है वो पूरा का पूरा अकाउंट डिस्प्ले होता है। तो यह जो कंपोज वाला जो बॉक्स होता है ये बिल्कुल नीचे की ओर दिखाई देगा, तो इसको आप थोड़ा सा बड़ा कर लें। जैसे ही आप बड़ा करेंगे कुछ इस तरह से आपको कंपोज वाला जो बॉक्स है वो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों पिछली वीडियो में जो मैंने मेल को टारगेट करके आपको एग्जांपल्स दिए थे, मैं उसी मेल को टारगेट करके सारी चीजों को मैं पिक कर रहा हूं। तो टू की जगह पर मैंने Ritesh L I C advisor zero one at the rate of Gmail dot com जो मेरा डिफॉल्ट ईमेल आईडी है मैं उसको ले लिया हूं। और यह जो मेल है एक एल I C agent अपने customer को जो मेल भेजता है प्रीमियम की इंफॉर्मेशन के लिए, मैंने वही मेल यहाँ पर पिक किया हुआ है, उसी को रखा हुआ है। अब हमको करना क्या है कि मैं अपने इस मेल में एक लिंक इंटर करना चाहता हूं। अब चूंकि मैंने इस मेल में यह लिखा हुआ है, अपने क्लाइंट को मैं यह जानकारी देना चाह रहा हूं कि आपकी जो पॉलिसी की प्रीमियम है यह प्रीमियम 28 मई 2021 को जमा करनी है। कोविड 19 की प्रॉब्लम चल रही है, जिस वजह से यदि आप चाहें तो अपने पॉलिसी की प्रीमियम ऑनलाइन माध्यम से जमा कर सकते हैं। तो अब हमने अपने क्लाइंट को तो यह बता दिया कि आप ऑनलाइन माध्यम से प्रीमियम जमा कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि हमारा जो क्लाइंट है उसको यह जानकारी न हो कि ऑनलाइन माध्यम से प्रीमियम कैसे जमा किया जाता है। तो इसके लिए दो रास्ते हम अपना सकते हैं। कोई ऐसी वेबसाइट हो या कोई ऐसा ब्लॉग हो जिस पर कि यह जानकारी दी गई है कि एलआईसी की ऑनलाइन पोर्टल का उपयोग कैसे किया जाता है, हम उसका लिंक यहाँ पर इंसर्ट कर दें, या फिर किसी यूट्यूब की वीडियो का लिंक हम यहाँ पर अगर इंसर्ट कर देते हैं तो हमारा जो क्लाइंट है वो इस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकता है या फिर उस वेबसाइट या ब्लॉग पर पहुंच सकता है और वह आसानी से यह जान सकता है कि एलआईसी की प्रीमियम को ऑनलाइन माध्यम से कैसे जमा किया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले जरूरी क्या होगा, जरूरी ये होगा कि हमारे पास उस वेबसाइट का, उस ब्लॉग का या फिर यूट्यूब की उस वीडियो का लिंक हो जिसको कि हमको यहाँ पर अटैच करना हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले आप यदि अपनी मोबाइल में ऊपर की ओर राइट साइड में अगर आप ध्यान देंगे जहां पर कि थ्री डॉट बना हुआ है, एक बार फिर से हम वहां पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप वहां पर क्लिक करेंगे न्यू टैब का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम इस न्यू टैब को ओपन कर लेते हैं। अब इस ऑप्शन को क्लिक करने का फायदा यह हुआ कि हमारा जो पहला Gmail का जो अकाउंट मैंने लॉगिन किया हुआ है वो बंद नहीं हुआ है, वह ओपन है। एक नया पेज और उसके साथ ओपन हो चुका है। अब यहाँ देखिए पहले एक लिखा हुआ था और उसके बाद अभी अगर आप ध्यान देंगे तो दो लिख गया है। तो चलिए हम इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं, तो इससे आप चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो हम यहाँ पर क्लिक कर दिए। अब यहाँ देखिए जो मैंने न्यू टैब बनाया है, यानी न्यू टैब जो ओपन किया है वो दिखाई दे रहा है और पहले का जो मैंने मेल वाला जो पेज ओपन किया हुआ था वह भी खुला हुआ है। तो चलिए हम इस न्यू टैब पर क्लिक कर देते हैं और अब इसके सर्च बॉक्स में मैं youtube.com डालकर सर्च करता हूं। अब यह जो youtube.com लिखा हुआ है हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करते ही YouTube की जो साइट है वो ओपन हो जाएगी। अब हम सर्च बॉक्स पर क्लिक करके YouTube की वीडियो को सर्च करते हैं। दोस्तों YouTube पर हमारा एक चैनल है रितेश एलआईसी एडवाइजर के नाम से, जिसमें कि एलआईसी से संबंधित तमाम तरह की जानकारी दी जाती है। तो मैंने यहाँ पर LIC customer portal by Ritesh LIC advisor डालकर सर्च किया और जब सर्च किया हूँ तो यहाँ पर YouTube ने हमारी कुछ वीडियो के लिंक यहाँ पर दे दिए हैं। अब यहाँ पर यह जो पहला वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि इसमें एलआईसी के प्रीमियम कैसे जमा की जाती है इसकी जानकारी दी हुई है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप इस वीडियो पर क्लिक करेंगे ये वीडियो प्ले होने लगेगी। अब यदि आप नीचे की ओर ध्यान देंगे तो शेयर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इस शेयर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके जो भी सोशल मीडिया के जो एप्लीकेशंस आप यूज करते हैं उनकी जो एप्लीकेशन हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लगेंगे। लेकिन फिलहाल हमारे वो काम का नहीं है। यह जो कॉपी लिंक का ऑप्शन है हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप कॉपी लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस वीडियो का लिंक कॉपी हो जाएगा। अब देखिए इस वीडियो का लिंक कॉपी हो चुका है। अब फिर से ऊपर में अगर आप ध्यान दीजिए तो जहां दो लिखा हुआ है, जहां पर कि एक रेक्टेंगल ब्लिंक करता हुआ दिखाई दे रहा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये जो दोनों टैब हैं ये दोनों टैब आपको ओपन दिखाई देंगे। तो हम पहले वाले टैब को पिक कर लेते हैं और जैसे ही आप पहले वाले टैब पर क्लिक करेंगे आप अपने मेल वाले जो पेज है आप उस पर पहुंच जाएंगे। अब सबसे पहले हम करेंगे क्या, यहाँ क्लिक कीजिए वाला जो ऑप्शन है हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने यहाँ पर यहाँ क्लिक कीजिए वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद नीचे की ओर अगर आप ध्यान देंगे जहां पर कि एक रेक्टेंगल ब्लिंक करता हुआ दिखाई दे रहा है वहां पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही आप यहां पर क्लिक करेंगे इस तरह का एक बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहां पर यह जो कि येलो कलर की पट्टी ब्लिंक करती हुई दिखाई दे रही है, आपने जो भी लिंक लगाना है वो लिंक यहां पर लगा सकते हैं। फिलहाल मैं यहां पर यूट्यूब का लिंक देना चाह रहा हूं। यदि आपके पास कोई वेबसाइट का लिंक है या फिर आप कोई ब्लॉगर बनाते हैं, आप अपने ब्लॉगर के पेज का लिंक देना चाहते हैं, तो जो भी लिंक देना चाहते हैं आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर अपने यूट्यूब का जो वीडियो है उसका लिंक यहाँ पर पेस्ट कर देता हूं। अब जैसे ही मैंने यहां पर लिंक पेस्ट किया, अब मैं ओके की बटन पर प्रेस कर देता हूं। अब दोस्तों इतना करने के साथ ही यहां क्लिक कीजिए, इसका कलर ब्लैक से चेंज हो चुका है और जो लिंक मैंने लगाया था वो लिंक यहां पर इंसर्ट हो चुका है। अब इसके बाद जैसे ही आप सेंड की बटन पर क्लिक करेंगे, सेंड की बटन पर क्लिक करते ही यह जो मेल है आपके क्लाइंट को या फिर आपके दोस्त को चला जाएगा। और जब आपका दोस्त इस मेल को ओपन करेगा और वह यहाँ क्लिक कीजिए की जगह पर जैसे ही क्लिक करेगा हमारी यूट्यूब की वीडियो पर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि यह जो छोटी सी जानकारी है यह जानकारी आपके लिए रही होगी उपयोगी।
तो यदि यह वीडियो आपको लगी है उपयोगी तो इस वीडियो के नीचे जो बनी हुई है लाइक की बटन, उसको क्लिक करके हमारे चैनल को और हमारी वीडियो को प्रमोट करने में हमारी मदद जरूर करें। दोस्तों एक चीज और कहना चाहूंगा, यह कार्य थोड़ा सा जरूर डिफिकल्ट है, यानी लिंक को इंसर्ट करने में थोड़ी दिक्कत जरूर होती है, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि एक बार यह जितनी भी प्रक्रिया मैंने आपको बताई है अपने मोबाइल पर इसका प्रैक्टिकल करके जरूर देखिए। और जब आप ऐसा करेंगे तो संभव है कुछ न कुछ आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े, तो प्रॉब्लम अगर फेस करनी पड़ती है तो एक बार इस वीडियो को फिर से रिप्ले करके देख लीजिए। यदि फिर भी आपकी समस्या का समाधान नहीं होता है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप अपने प्रश्न पूछिए। मेरा पूरा प्रयास होगा कि शीघ्र अतिशीघ्र मैं आपके प्रश्नों का उत्तर दे सकूं। अब दोस्तों इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.